देश के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करने वाले हमारे शहीदों को समर्पित यह रचना डॉक्टर कुमार विश्वास जी की है। कि है नमन उनको कि जो इस देह को अमरत्व देकर इस जगत में शौर्य की जीवित कहानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बना हिमालय, जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। है नमन उनको। पिता जिसके रक्त ने उज्जवल किया कुलवंश माथा, माँ वही जो दूध से इस देश की रज तोल आई। बहन जिसने सावनों में भर लिए पतझड़ स्वयं ही, हाथ ना उलझे कलाई से जो राखी खोल लाई। बेटियां जो लोरियों में भी प्रभाती सुन रही थी, पिता तुम पर गर्व है चुपचाप जाके बोल आई। प्रिया जिसकी चूड़ियों में सितारे से टूटते थे, मांग का सिंदूर देकर जो उजाले मोल लाई। कि है नमन उस देहरी को जहाँ तुम खेले कन्हैया, है नमन उस देहरी को जहाँ तुम खेले कन्हैया। घर तुम्हारे परम तप की राजधानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बना हिमालय, जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। है नमन उनको। हमने लौटाए सिकंदर सिर झुकाए मात खाए, हमसे भिड़ते हैं वे जिनका मन धरा से भर गया है। नरक में तुम पूछना अपने बुजुर्गों से कभी भी, उनके माथे पर हमारी ठोकरों का ही बयां है। सिंह के दांतों से गिनती सीखने वालों के आगे शीश देने की कला में क्या अजब है, क्या नया है।
जूझना यमराज से आदत पुरानी है हमारी, उत्तरों की खोज में फिर एक नचिकेता गया है कि है नमन उनको कि जिनकी अग्नि से हारा प्रभंजन है नमन उनको कि जिनकी अग्नि से हारा दिवाकर, काल का तुक जिनके आके पानी पानी हो गए हैं, है नमन उनको कि जिनके सामने बना हिमालय, जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं, है नमन उनको। लिख चुकी है विधि तुम्हारी वीरता के पुण्य लेके, विजय के उद्घोष गीता के कथन तुमको नमन है। राखियों की प्रतीक्षा सिंदूर दानों की व्यथाओं, देश हित प्रतिबद्ध यावन के सपन तुमको नमन है। बहन के विश्वास भाई के सखा कुल के सहारे, पिता के वत के फलित माँ के नयन तुमको नमन है। है नमन उनको कि जिनको मृत्यु पाकर हुई पावन, शिखर जिनके चरण छूकर और मानी हो गए हैं, है नमन उनको कि जिनके सामने बना हिमालय, जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं, है नमन उनको। जय हिंद।